कि नमस्कार मैं अमित कश्यप और आप देख रहें गामा टाइम साच की तह तक इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रहे हैं उत्तर प्रदेश के खुशी नगर जिले से आई ये डालते समवादाता की एक रिपोर्ट पर नजर उत्तर प्रदेश कुशी नगर जिले तो उसी को दखाने के लिए उसी के बारे में पूछने के लिए हम पहुंचे हैं रेलवे के पास महताब क्या घर पर यह महताब का घर है अभी हम दखाते हैं और उनसे मिलाते भी हैं इनकी परसानी क्या क्या है खुद हम इनसे पूछे नहीं यह बचारे बड़ी परसान है और इनके चार पांच बच्चे भी है जो खाने पीने के मजबूर हाई है मकान था जो रहने के स्प्रिंग पर आपको देखाई दे रहा होगा यह मकान दीरा जिसमें बचे दबने से बच गए हैं यह उपर वाले का सुक्र है हम चलते हैं आपको और मिलाएंगे महताब हो से और उनके बच्चों से जखाते हैं उनका पलवार और उनके मकान, उनका घर, कैसे बिदा हुआ और कैसी जमीन की सुखी है, इस इभर के जमीन के बारे में जिन से पूचेंगे, और केतने साल से राते हैं, क्या क्या इदि पॉइसन है, इस टायम कितने परचान है, यह अपनी परचानी कुछ ब्यान करेंगे, तो कितने साल से यहां पर रहते हैं, लगबब चकबंदी विनाज पूप से ही रहते चले आ रहा है, इसी जमीन का, लगबब कितने साल होंगे, अगर जब इस पर आया हरवार की बात आई को, तो हमने प्रगना मजिश्चेट कवाँ, मारे पिता सिरी जो है, मुख़मा किये अच्छा आपको अप्रवार हुए है, हाँ परिवार ती इदर देखके वोलिए केमराट के रहते हैं, परिवार था, दस साल, पूर भी ही मर गई, उहाट के मरीज थी, सासन से मैंने मदद मांगा था, मदद भी जो सासन बहुत बाद में दिया, इस वक्त अखलेश की सरकार थी, तमाम पूशित करने के बाद मीला एलाज हुई, लेकिन चार मर्तबा फालिस अटेक कर गया, और अब चली गई, दुनिया छोड़के चली गई, तब से बच्चे को पालन पोसंट, तो आपके बच्चे कितने हैं, आप बच्चे पहुँच हैं, पांच बच्चे, तो पैसे आपका खर्चा चलता है, आप खर्चा लोगों के मदद से चलती है, पहले आप सिलाई उलाई कर अब पिछले 30 तारीक को हमारा हारे टेक हो गया था, तो 30 तारीक यानि जैसे कि बीवी के मरने के बास से आप काम करना छोड़ दिये, तो खर्चा कैसे चलता है, काम करना नहीं छोड़े, काम थदा काम करने लगे, जैसे माल लिज़े कि हम रातों में भी बैट के सिल लेते 24 गंटा के दित होता है, तो 22 गंटा हम बैट के लिए कि हमारे बच्चे खुशा है, अब ही फिलाल के लिए यह कहा हूँ, कि मैंने लेकदे के पास फोन किया, जो सिमांगी में समारे सर्किल के उन्होंने दो मरत गंटी बजी, तीसरे मरत लिज़े, में सुचाफ हो गई, फिर मैं ग्रामपरदान परतिनी दी मौहद मौह्मध सगीर के पास किया, तो उन्होंने जवाब हमें यह दिये, कि लेकपाल के पास करो, लेकपाल कोई जवाब ही नहीं दी, उसके बाद फिर हमने तासिंदा कोई आपदक कोई नहीं, कोई अधिकारी करमचारी हमसे पूछने पड़ताने के लिए नहीं आया कि किस हालात से हो कैसे हो जो पड़ी आपने आप नो बज़े रात में खापी के जो नमा लगा है उस दिन से नहीं है बीमार है हमारी दवा भी जो है दो दिन से उसी मिट्टी में दब गया है जो गिर गया है खोज रहा है मिली नेरा कहीं चटक गया किया हो गया परसानी हमारी बढ़ गई है यह लड़की हमारी बड़ी लड़की है यह नहीं पढ़िए यह पाइप यह नहीं है जखाजिये आई यह सारा अउसी का इंटान निकाल करतें आईए हम दखाते हैं इनके मकान को जो गिरा ंडेरा जो तीन बच्चे थी इसमें रात को गिरा सोने का टाइम किस तरह बनार को हम देखातें अंधेरा तो होगा लेकिन फिलाल हम तक है आपको यह इनकी राने का सामान मेंघके आप और यह तो गिर गया थो दिखाई नहीं देखाएंगे फिलाल मंबाब को बाहर से दिखाएंगे आईए बाहर आईए इसमें अंधेरा है दिखाई नहीं देरा आपको और यह पूरी जमीन है यह भी जोपड़ी गिरा हुआ इनका तो आप उस जोपड़ी जब गिरी तो भी मैं आप सरकार से कुछ मांग करना चाहते हैं क्या परसान वह उस पर कावी जीतने दिन से है कि आपके पिता जी यहीं थे नहीं यहीं बगल के गाम हमारे पिता जी बहुत चोटे थे इतने उमर के थे यह देगे यह 8-10 साल के थे तभी उनकी माबाब मर गया वो भी काफी पैसे वाले थे आपकाफी खेती थी लेकिन इतने बड़े लड़की आपने जमीन को कब्जा नहीं करपाएगा चाहे हमीं क्यों नहीं नहीं पर साथ में यह सारा पानी से भर जाता है तो फिर आप लोग खाई से खाना होना बहुत मुश्किल से बनता है वह इस्टोप रखा हुआ आप तो कोटे में मिट्टी का तेल भी नहीं मिला है बहुत दिक्का से कही है नहीं तो किसी के घर से मंगवाते हैं वह सामने लड़का ख़रा वो उनके घर से खाना आज़ा है नहीं हमारे पास तो हमारी अतनी बड़ी लड़की हो गई सवचाले के लिए बाहर जाती है कुछ नहीं मिला सरकारी लावों में अगर मुझे मिल रहा है अनुदान के तौर पर तो सिरिफ एक रावसन बस और उसके साथ कुछ नहीं यहां को नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं अभी तक बड़ा परसान है यह देखिए आपके सामने हैं कितनी परसानी इनको रहने की जग पड़ता है तो आदमी चला जाता है लेकिन अगर बरस बारी जिहां पूरा पानी से बढ़ा हुआता तो बड़ी दिक्कत थी हमारे बच्चियों को यह सामने रेलवे फ्लट फारा में यह बांडरी है उसी टाइम में आड़ बेढ़ करके पूरा जंगल हो गया था उसी में साँचले की जाती थी तो मोड़के दिखाओ थोड़ा यह एलकि यह रेलवे का डिवार दिखाई देरा आपको सामने अ के टरें भी लगी हुई है यह बहुत परिशान हाल है तो और कुछ आप से काना है और क्या काओ सरकार के पास कल जो है मैं तासिल दार नाइदिकारी ने तासिल दार मोदे को तो उन्हों कि हम लेकपाल को भेज रहा हूं सिमांगी मिस्रा को कल सारे दिन बैट कि जैसे आज नहीं नहीं कोई नहीं यह सिग्रेटरी साहब आये तो सिग्रेटरी साहब का कहनाम यह है कि भाई देखो आप सब कुछ का मांग रहे हैं हमसे तो हम कहां दे पाएंगे इस पर हमना आवास पाएंगे ना आप अपनी जमीन होता तो तक तुमारा घर बना देते हैं मेरे पास ही नहीं nice और सरकार का खाते पर जीए जो जमिन जिस पर है उसको जाज करके उसी को नाम से कर दिया जा में आफ यह ऐसा तक अ rozp कभी हम अधिकारि आके नहीं काई भी तक आप to प्रिलाल भी से अंधेरा था उसको नहीं देखा पाया हम बाहर देखाते हैं आपके जो पड़ी कीस तरह गिरा हुआ है और कैसे जिन्दगी बसर करते हैं यह बाल बच्चे कैसे रहिए करते हैं आप खुद ही देखिए और खुद फैसला कीजिए वैचारे कितने परसान है कि इतनी इनको मदद की जरूरत है ततकाल इनको मदद की जरूरत होनी चाहिए और अभी तक अधिकारी कोई करमचारी यहां पहुंचा नहीं आप देखिए यहां पर यह गीरा हुआ पानी रहता है पानी बहाया गया है यह सब काट करके पानी बहाया गया है यह तो जो पर निले सरंजन राय के पास भी आयते उन्होंने वीडियो बना करके अब तक आपदार आहत के बारे में कहते कर देखा रहा है और जमीन के घर तक पहुंचने की सचाई देखाने की कुशिस कर रहे हैं आप खुदे ही देखिए और फसला की कीजिए कि यह लोग कितने परसान हैं और इनको ततकाल कितनी चीजों की जरुत पड़ेगी खाने की गैस बनाने की अच्छे आपको यह बतेगे कि रासन कार्ट बना रासन च्छे साल हमने लड़ाई लड़ी हमारा एक बैग रासन अंतोदे कार्ट था एक बैग बंद हो गया उसके बाद हमने पूरे अधिकारी को ले करके और सियम साहब तक कर दिया हां तो हम तो होस्पिटल में थे 2017 में वह सामने मड़ी गिर गई इसी तरीका सब्गा था तो तो महां से आए तो यह पता चला कि सुबह जो है अब अधिकारी कौन-कौन आये थे हमको तो मालूम नहीं है हमारे पास फोन गया था तो दियाम साहब की फोन थी बहुत आप कहा बहुत बहुत शुक्रिया बने रहे हैंगामा टाइमस न्यूज खुछ इनका रिपोर्टर अलिम अधिन के साथ आएंदा फिर हम दखाएंगे इनकी इस्तिति क्या है फिलाल यहीं पर बिलान करते हैं